मारो इसे और मारो इसे ये इसी लायक है सरपंजी कालिया को चोरी करते हुए हम सब ने रंगे हाथ पकड़ा है अब इसे गाहों से बाहर निकाल देने में ही हम सब की भला ही है तो देर किस रात की है अभी इसे धक्के मारके इस गाहों के बाहर का रास्ता दिखा दो अर शारपंजी ऐसा मत करिया मज़े एक मौका और दीजीए मैं दूबारा कभी जोरी नहीं करूँगा लेकिन गाउं वाले उसकी प्रिक नहीं सुनते और उसे मार मार के गाउं की सीमा के बहा निकाल देते हैं मेरे कमर दर्थ के मारे मेरे जान निकली जा रही है कम बक्तों ने जम के दुलाई की है मेरी अरे बगवान करें इनके गाउं में भूचाल आ जाए धरती भट जाए और सब गाउं वाले उसमें समा जाए चलते चलते कालिया जंगल में पहुँच जाता है उससे वहाँ एक प्रयोग शाला दिखाई दीती है अरे इस चंगल में यह अजीब सा देखने वाला घर किसने बनाया है चल कर देखना पड़ेगा कालिया प्रयोग शाला के पास चला जाता है दो वय्यानिग प्रयोग शाला में बाते कर रहे होते हैं पदाई हो डॉक्टर चमन आखिरकार हम दोनोंने मिलकर एक ऐसी घड़ी का आविश्का कर लिया है जिससे पहन कर कोई भी इज़ान गायब हो सकता है हाँ हाँ तुमने बिलकुल सही कहा डॉक्टर जर्माटो अब कल सुबर ही हम इस जंगल से निकल जाएंगे लेकिन उससे पहले आज रात के खाने का बंदोबस्त करते हैं हाँ हाँ मुझे तो बड़ी जोरों से बुख लगी है चला चलते हैं दोनों वज्ञानिक वहाँ से चले जाते हैं उनके जाते ही कालिया प्रयोक शाला में दाखिल होता है अच्छा तो ये बात है कालिया बड़े से काज के अंदर रखी घड़ी को बाहर निकाल लेता है और अपनी कलाई पर बाध लेता है फिर घड़ी में लगा बटन दबा देता है कालिया को एक जोरदार जटका लगता है कालिया अपने आपको आईने में देखता है तो उसका पूरा शरीर पूरी तरह से गाय भूचुका होता है अब तो जो चाहे वो कर सकता हूँ सबसे पहले मैं उन सभी को सबक सिखाऊंगा गाउ वालो मैं आ रहूँ कालिया गाउं की और चल पड़ता है थोड़ी दिर के बाद दोनों वज्यानिक वहां आते हैं अरे ये क्या लगता है कोई हमारी घड़ी चुरा कर ले गया है ये देखो पैरो के निशान अब क्या होगा अगर वो घड़ी केसी गलत हाथों में पड़ गई तो अनर्थ हो जाएगा तुम चिंता मत करो हमारी घड़ी में जो बैटरी लगी है न वो सिर्फ 24 गंटे चलेगी उसके बाद वो घड़ी काम करना बंद कर दीगी उदर दूसरी तरफ गाउं में सरपंच अपने घर में सो रहा होता है तभी एक आहट से उसकी निन्द खुल जाती है अरे कौन है? कौन है बहा? बड़े मज़े से सो रहा है कालिया पास में पड़ा डंडा उठा कर सरपंच की पिटाई शुरू कर दीदा है ये ले और ये ले इसी लायक है ले आप मर गया अरे अरे ये क्या हो रहा है? अरे अरे कोई बचाओ मुझे मेरे घर में भूत आ गया है सही कहा मैं भूती तो हूँ ये ले अरे भूत जी मैंने आपका क्या बिगाड़ा है मुझे छोड़ दीजिए आपको क्या चाहिए? तेरे गर में जितना भी पैसा है ना मुझे ला कर दे दे तब मैं तुझे छोड़ दूँगा और यहां से चला जाओंगा सरपंच अपनी तीजोरी से पैसे निकाल कर एक बड़े कपड़े में बांध कर जमीन पर रख देता है और कालिया वो सारा पैसा लेकर वहां से चला जाता है दूसरी तरफ जमीनदार गाओं के चौराहे पर खड़ा कुछ लोगों से बात कर रहा होता है इस कमीने जमीनदार ने भी मुझे बहुत पीटा था इससे भी बदला लेना तो बनता है जमीनदार अचानक अपने आपको चाटे मानने लगता है अरे भाई ये क्या हो रहा है जमीनदार साहब अब ठीक तो है न अरे मुझे नहीं पतब है अरे मर गए रे ये तपक का किसी बूत प्रेट का काम है जमिंदार के अंदर कोई बूत आ गया है इससे पहले कि ये हमारे अंदर आ जाए मनोहर बाई अपनी जान बचानी है तो भागो यहां से ये क्या अरे बाप रे बाप मुझे तो भूतों से बड़ा डर लगता है मैं तो चला यहां से अगली सुबर इस घटना से पूरे गाउं में दहशत फैल जाती है सभी गाउं वाले आपस में बात करने लगते है अरे भाई पता नहीं कहां से अमारे गाउं में एक भूत आ गया है उस दिकल रात को सरपंच और जमेंदार की खूब पटाई की और उनके सारे पैसी भी लेकर चला गया हाँ बाई हाँ यह बूत तो मुझे बड़ा अजीब लगता है मेरी समझ में नहीं आता कि बूत उन पैसों का करेगा क्या अरे टेल में पकोड़े बना के तलेगा बेवकुफ इस बात की चिंता करके कहीं बो भूत हमारे घर में न आ जाए तुम बिल्कुल सही कह रहे हो अरिया मैं भी इसी बात से घबरा रहा हूँ अच्छा अब मैं अपने घर जा रहा हूँ तुम सब भी अपने अपने घर चले जाओ उस भूत का कोई भरोसा नहीं है तीनों वहाँ से चले जाते हैं दूसरी तरफ कालिया सारे पैसों को एक खंडर में छुपा देता है इतने सारे रुपया तो मैंने अपनी पूरी जिन्दगी में एक साथ कभी नहीं देखे इस तरह कुछ दिनों में मैं अमीर बन जाओंगा आज मैं उस मोटे बबन को अपना शिकार बनाओंगा सुना है देज में बहुत सारे पैसे और गहने मिले हैं उसे रात होते ही कालिया बबन के घर में गुज जाता है हाँ मिल गई ती जोरी अब जल्दी से इसे खोल कर सारे पैसे निकाल लेता हूँ अरे खुल जा खुल जा खुल लगई कालिया पैसे थेले में भरी रहा था कि तबी बबन उसके बगल में आकर खड़ा हो जाता है भए क्या कर रहा है है अरे हट अरे तेरी इतनी हिम्मत मैं तेरे सामने खड़ा हूँ और तु फिर भी मेरी तीजोरी से पैसे चुरा रहा है अरे मैं तो गायब हूँ तू मुझे कैसे देख रहा है कालिया अपनी घड़ी को देखता है अरे इसे क्या हो गया है अए लगता है बैटरे खतम हो गई अच्छा तो आज मैं तेरी बैटरी अच्छे से चार्ज कर देता हूँ कालिया भाग कर घर की बाहर जाता है बाहर सभी गावाले हाथ में डंडा लिए खड़े होते हैं अच्छा तो तू वो भूत है मुझे माफ कर दीजे सर्पन जी मैं आपके और समिंदार जी के सारे पैसे लोटा दूँगा और आज ही हमेशा के लिए ये गाव छोड़का चला जाऊंगा शिक्षा बुराई ज्यादा दिन की महमान नहीं होती एक दिन उसका अंध होई जाता है